Hello everyone, welcome back to the channel. बच्चों, आज हम पढ़ने वाले हैं class 10th mathematics का चैप्टर नंबर 2, जो कि है पॉलिनॉमियल्स। बच्चों, वैसे तो ये चैप्टर बहुत ज़्यादा आसान चैप्टर है, लेकिन जब से आपका सिलेबस रिड्यूस हुआ है ये चैप्टर और भी ज़्यादा आसान हो चुका है। ठीक है। अच्छा बच्चों, ये लेक्चर जो है ये पूरा का पूरा आपकी टर्म 1 के हिसाब से डिजाइन किया गया है। ठीक, इसमें हम पूरे के पूरे कॉन्सेप्ट कवर कर रहे होंगे, साथ में हमारी ncert को भी कवर कर रहे होंगे। ठीक, तो ध्यान से समझते हैं क्या कहता है पॉलिनॉमियल्स। आइए स्टार्ट करते हैं। बच्चों, सबसे पहले हम समझते हैं कि ये पॉलिनॉमियल आखिर होता क्या है। बच्चों, पॉलिनॉमियल का मतलब होता है कि एक से ज्यादा, ठीक है, एक से ज्यादा एल्जेब्रिक टर्म का वहां पर प्रेजेंट होना। जैसे कि हमने जो ये एग्जाम्पल लिखा है थ्री एक्स प्लस फाइव, ठीक है, इसके अंदर क्या हो रहा है कि हमारा एक टर्म तो ये वाली है और दूसरी टर्म ये वाली है। ठीक, दो एल्जेब्रिक टर्म्स लिखी है। अच्छा, और इनके बीच में क्या आना चाहिए, या तो प्लस, ठीक है, और या तो माइनस, ये दो चीजें ही आएगी। ठीक, या तो प्लस या तो माइनस, कभी डिवाइड मल्टीप्लाई नहीं आएगा। अच्छा, चलिए छोटी छोटी चीजें समझते हैं जो हम पहले से शायद जानते होंगे। ठीक, अब देखो, ये जो x यहां पर लिखा रहता है ना, ये हमारा होता है वेरिएबल। क्या होता है? वेरिएबल। बच्चों, वेरिएबल का मतलब होता है कि जिसकी वैल्यू चेंज होती रहे। जैसे कि हमारा जो वेट होता है वो क्या होता है? वेरिएबल होता है। बचपन में आप 2-3 किलो के होंगे, आज आप 30-40 किलो के, 50 किलो के होंगे। ठीक है, तो वेट हमारा क्या हो रहा है? चेंज हो रहा है। तो वैसे ही x भी है, x की वैल्यू बढ़ भी सकती है, कम भी हो सकती है। ठीक है, अब ये होता है हमारा कोएफिशिएंट। क्या होता है? जो ये x के आगे लिखा रहता है इसको हम कहते हैं कोएफिशिएंट। ठीक है, कोएफिशिएंट ऑफ x। अच्छा, और एक होता है हमारा कांस्टेंट। क्या होता है? कांस्टेंट। अब ये जो कांस्टेंट होता है इसकी वैल्यू कभी भी चेंज नहीं होती है। ठीक, आप इंडिया में देखेंगे तब भी ये 5 ही रहेगा, चाइना जाएंगे तब भी 5 रहेगा, अमेरिका जाएंगे तब भी ये 5 ही रहेगा। आज भी 5 है, आज के 10 साल बाद भी 5 ही रहेगा। मतलब ये क्या है? कांस्टेंट है, इसकी वैल्यू चेंज नहीं हो सकती। ठीक है, कुछ समझ आ रहा है? ठीक बच्चों, ये हमारा एक पॉलिनॉमियल है जिसके अंदर दो एल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस लिखे हैं। ठीक है, और इनको किससे जोड़ा गया है? प्लस या माइनस से। ठीक, अच्छा, अब हमारा एक एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन ये भी है और दूसरा हमारा ये भी है, ठीक। अगर हमने ऐसा लिख दिया x बाय वाई तो ये हमारा पॉलिनोमियल नहीं होगा, ठीक है। ये x इंटू वाई लिखा तब भी ये हमारा पॉलिनोमियल नहीं होगा, ठीक है बच्चों, कुछ समझ में आ रहा है बच्चों? अब हम समझते हैं कि डिग्री ऑफ पॉलिनोमियल क्या होता है। बच्चों इसका मतलब है जो भी हमारा पॉलिनोमियल है, जो भी एक्सप्रेशन हमको दिया हुआ है, उसके अंदर जो हमारा वेरिएबल है ना, इसकी हाईएस्ट पावर क्या है, इसकी हाईएस्ट पावर क्या है। चलो देखो, ये हमारा x लिखा हुआ है, ठीक। अब जिसकी पावर कुछ नहीं होती उसकी पावर होती है वन। क्या होती है? वन। तो इसकी डिग्री कितनी आ गई? इसकी डिग्री आ गई हमारी वन। ओके, अच्छा ये एक्सप्रेशन को देखो, इसके अंदर x की हाईएस्ट पावर क्या है? यहां पे पावर टू है, यहां पे पावर कुछ नहीं तो वन, तो इसकी हाईएस्ट पावर क्या आ गई? टू। क्या आ गई? टू। अच्छा, यहां पर देखो हाईएस्ट पावर x की क्या है? यहां पर थ्री है, यहां टू है, यहां वन है, यहां x ही नहीं है। अच्छा, तो ये क्या हो गया? इसकी हाईएस्ट पावर क्या आ गई? थ्री। तो ये जो हाईएस्ट पावर हमने लिखी है ना, इसी को हम कहते हैं डिग्री ऑफ पॉलिनोमियल, ठीक है, डिग्री ऑफ पॉलिनोमियल। अच्छा, अब जिसकी डिग्री वन होती है इसको हम कहते हैं लीनियर पॉलिनोमियल। क्या कहते हैं? लीनियर पॉलिनोमियल। अच्छा, अब जिसकी डिग्री टू होती है इसको हम कहते हैं क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। क्या कहते हैं? क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। और जिसकी डिग्री थ्री होती है उसको हम कहते हैं क्यूबिक पॉलिनोमियल। क्या कहते हैं? क्यूबिक पॉलिनोमियल। अच्छा, अब देखो बच्चों, एक बार पावर वन थी, टू थी, थ्री थ्री, ऐसा हो रहा है। अच्छा, यहां पे हमारा लीनियर, क्वाड्रेटिक और क्यूबिक पॉलिनोमियल आ गया है। अच्छा, अब कभी भी जो हमारी ये पावर है ना, जो हमारा एक्सपोनेंट है, ये कभी भी क्या नहीं हो सकता, नेगेटिव नहीं होगा। क्या होगा? नेगेटिव नहीं हो सकता। अगर नेगेटिव है तो वो हमारा पॉलिनोमियल नहीं होगा, ठीक। तो हम किससे पहचानेंगे? अगर हमारे वेरिएबल की पावर नॉन नेगेटिव नंबर है वो हमारा हो जाएगा पॉलिनोमियल। अच्छा, अब ऐसे तो हम सिंपल पहचान सकते हैं। दूसरी चीज, अगर आपको दे दिया root of x plus three, क्या ये पॉलिनोमियल है? नहीं है। अगर आपको ऐसा दे दिया one by root of x square plus three, क्या ये पॉलिनोमियल है? नहीं है, ठीक है। हमारे पावर कैसी होना चाहिए? नॉन नेगेटिव नंबर्स, ठीक है। अच्छा अच्छा बच्चों, अब हम चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर, जो कहता है value of polynomial px। हमको इसकी वैल्यू निकालनी है, ठीक। कोई बात नहीं, अगर सामने वाले ने कह दिया कि इस पॉलिनोमियल की वैल्यू निकालो जब x हमारा कितना है टू, जब x हमारा कितना है x इक्वल टू टू पर इस पॉलिनोमियल की वैल्यू निकालना है, तो सिंपल सा लॉजिक है, x की जगह पूरी जगह क्या रख देंगे टू, तो आ जाएगा p Of two equals to two का square minus three into two minus four. अच्छा, two square four minus three two जा सिक्स माइनस फोर, ये क्या आ गया हमारा माइनस सिक्स। तो पॉलिनोमियल की टू पर वैल्यू कितनी है, माइनस सिक्स। क्या इसमें कोई डाउट है? अच्छा, अब हमको बोला है कि भैया इस पॉलिनोमियल की x equal to x equal to minus one पर वैल्यू निकालो। तो हमने पॉलिनोमियल हमारा क्या है, पॉलिनोमियल है हमारा x square minus three x minus four, ठीक है। अच्छा, इसके अंदर x की जगह हर जगह क्या रख देंगे, माइनस वन। आइए रखिए, p of minus one equals to minus one का square minus of three into minus one और माइनस फोर, तो ये आ जाएगा one plus three minus four equals to four minus four equals to zero. तो हमारा पॉलिनोमियल की वैल्यू क्या आ गई, जीरो। पॉलिनोमियल की वैल्यू क्या आ गई, जीरो। अच्छा, यहां से हमको एक चीज सीखने को मिलेगी कि ऐसी x की वैल्यू जिसके लिए पॉलिनोमियल की वैल्यू क्या हो जाए, जीरो हो जाए, तो उस x की वैल्यू को हम बोलेंगे, उस x की वैल्यू को हम बोलेंगे रूट्स। क्या बोलेंगे, रूट्स, या हम बोल सकते हैं सॉल्यूशन। क्या बोल सकते हैं, सॉल्यूशन। और एक और वर्ड इसके लिए आता है, उसको हम बोलते हैं जीरोस। क्या बोलते हैं, जीरोस। ठीक है, कोई दिक्कत बेटा? ठीक है, क्या बोलेंगे, ये माइनस वन को क्या बोलेंगे, रूट्स बोलेंगे, सॉल्यूशन बोलेंगे या जीरोस बोलेंगे। कोई दिक्कत? अच्छा, ठीक। अब हम चेक करते हैं x इक्वल टू फोर के ऊपर। x इक्वल टू फोर के ऊपर जब हमने चेक किया तो हमको क्या मिला, p of four equals to four square minus three into four minus four. ठीक है, अच्छा देखो क्या आ जाएगा, 16 माइनस ट्वेल्व माइनस फोर, ये आ गया 16 माइनस सिक्सटीन इक्वल्स टू जीरो। अच्छा, तो हमारा पॉलिनोमियल जो है इसकी 4 पर भी वैल्यू क्या आ रही है, जीरो, मतलब 4 भी हमारा क्या हो गया, रूट हो गया। इसका क्या हो गया, रूट या जीरो या सॉल्यूशन, कुछ भी बोल लो। अब अगर हमको बोल दिया कि इस पॉलिनोमियल का जीरो निकालो या रूट निकालो, तो देखिए क्या आएगा, हम डायरेक्ट इस पॉलिनोमियल की वैल्यू क्या रख देते हैं, जीरो। इस पॉलिनोमियल की वैल्यू क्या रख देते हैं, जीरो। तो उसके लिए जो x की वैल्यू आएगी वो हमारा कहलाएगा रूट्स या जीरोस। अच्छा देखो, हमने पॉलिनोमियल की जगह रख दिया zero equals to two into x plus eight, eight इधर आएगा minus eight equal to two x, तो ये आ गया हमारा x equal to minus eight by two, तो x आ गया हमारा माइनस फोर। ठीक है, तो x की वैल्यू क्या आ गई, माइनस फोर, मतलब ये हमारा रूट हो गया, ये हमारा जीरोस हो गया। अच्छा, अब हमने एक चीज यहां से सीखने को मिलती है कि भैया अगर हमारा पॉलिनोमियल लीनियर है तो हमारे पास रूट्स कितने आएंगे, एक आ रहा है, कितने आएगा, एक रूट आएगा, ठीक। और अगर हमारे पास क्या है, लीनियर है, क्या है, लीनियर पॉलिनोमियल है, तो हमारा मैक्सिमम रूट कितना आएगा, एक आएगा, ठीक है। अच्छा, अगर हमारे पास क्वाड्रेटिक है, क्या है, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है, तो हमारे मैक्सिमम रूट कितने आएंगे, दो, ठीक। अब दो मैक्सिमम आएंगे, हो सकता हो कि आपका एक भी रूट ना आए, आपका एक रूट आए या मैक्सिमम दो रूट आए, ये हो सकता है, ठीक। अब तीसरा देखते हैं क्यूबिक पॉलिनोमियल। कौन सा पॉलिनोमियल है, क्यूबिक। इसके अंदर मैक्सिमम क्या होगा, थ्री जीरोस, मतलब जितनी उसकी डिग्री होगी उतने उसके रूट्स मैक्सिमम हो सकते हैं। अब हमने ये जो इक्वेशन अभी देखी टू एक्स प्लस एट, इसको हम ग्राफिकल रिप्रेजेंट करके देखते हैं। टू एक्स प्लस एट जो है हमारा, ठीक है, तो हमने इसको लिखा p x equals to two x plus eight. इसको हम y के टर्म में लिख लेते हैं, y equals to two x plus eight. चलो ठीक है, अब हम क्या रखेंगे, x और y इसकी वैल्यूज रखेंगे, ठीक है। एक बार x को जीरो रख दो, x को जीरो रख दो, देखिए क्या आता है, y equals to two into zero plus eight, ठीक है, यही आएगा। अच्छा, तो हमारा y की वैल्यू डायरेक्ट क्या आ गई, एट। देखो ये जीरो हो जाएगा, ये एट आ गया। अच्छा चलो, अब अगली बार y को जीरो रख दो, y को जीरो रख दो, y को जब हम जीरो रखेंगे तो आ जाएगा टू एक्स प्लस एट, तो x की वैल्यू आप चेक करना आएगी माइनस फोर, क्योंकि हम इधर सॉल्व कर चुके हैं, ठीक है। x की वैल्यू क्या आ गई, माइनस फोर। तो हमारे पास एक पॉइंट क्या आ गया, जीरो कॉमा एट, एक पॉइंट क्या आ गया, माइनस फोर कॉमा जीरो। तो चलिए इसका ग्राफ बनाने की कोशिश करते हैं, ठीक है। चलो, ये हमारा होता है x और ये होता है हमारा y, ओके, ठीक है। अब हमारा जब x जीरो है, x जीरो है तो y हमारा एट कुछ यहां पर आ रहा है, ठीक है। अच्छा, और जब हमारा y जीरो है, y जीरो है तो x आ रहा है माइनस फोर, तो ये आ गया हमारा माइनस फोर, तो ये वाला पॉइंट हो गया माइनस फोर कॉमा जीरो और ये वाला पॉइंट हो गया हमारा जीरो कॉमा एट, ठीक। दो पॉइंट आ गए, तो इसकी लाइन देखो कुछ इस तरह से बनेगी, कुछ इस तरह से इसका ग्राफ बन रहा है, ठीक है, ठीक। अब देखो ये हमारा पॉलिनोमियल कैसा है, लीनियर, तो इसने एक्स एक्सिस को कितनी जगह काटा, एक जगह काटा, कितनी जगह काटा, एक जगह काटा, मतलब कि मतलब जितनी बार कोई इक्वेशन एक्स एक्सिस को काट रही होगी उतने उसके रूट्स आएंगे, उतने उसके सॉल्यूशंस आएंगे, ठीक है बच्चों, ठीक है बच्चों। आइए अब आपको एक अच्छी चीज बताता हूं। देखो जैसे कि हमारी अगर क्वाड्रेटिक इक्वेशन है ना, कुछ भी a x square plus b x plus c, ये हमारी एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, तो ये क्वाड्रेटिक है तो इसके रूट्स कितने आ सकते हैं मैक्सिमम, दो। तो ये हमारा एक्स एक्सिस को कैसे काटेगा, या तो ये ऐसे काट सकता है या तो ये ऐसे काट सकता है। दो पॉसिबिलिटी है, ठीक है। देखो एक्स एक्सिस को कितनी जगह काटा, दो जगह। एक्स एक्सिस को कितनी जगह काटा, दो जगह। तो इसके मैक्सिमम रूट्स कितने हैं, दो। अच्छा, तो ये जब इसका मुंह ऊपर है, इसका मुंह ऊपर है और इसका मुंह नीचे है, ये हमको कैसे पता चलेगा कि ये जो हमने एक्सप्रेशन लिखा है ना, इसके अंदर जो एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट है मतलब ए, अगर ये ए पॉजिटिव हुआ मतलब ए ग्रेटर देन जीरो हुआ तो इसका मुंह आएगा ऊपर की साइड, और अगर ए की वैल्यू लेस देन जीरो हुई तो इसका मुंह आएगा नीचे की साइड, ठीक है। जैसे इक्वेशन लिखी यहाँ पे three x square minus four x plus two, ऐसा कुछ भी एक्सप्रेशन लिखा है रैंडम। तो इसमें ए को देखो, ए क्या है, पॉजिटिव है, तो इसका ग्राफ का मुंह क्या आएगा, ऊपर। ये देखो दूसरी equation minus two x square minus eight x plus three, ऐसा कुछ लिखा हुआ है, ठीक है। तो इसमें ए क्या है हमारा, नेगेटिव, तो मुंह क्या आना चाहिए इसका, नीचे, ठीक। अच्छा, दूसरी चीज देखो, ये तो दो रूट्स के हो गया हमारा। अगर इसका एक रूट है, इसका एक रूट है, मतलब इसने क्या करा, सिर्फ एक्स एक्सिस को ऐसा टच करके चले गया, या सिर्फ एक्स एक्सिस को टच करके ऐसा आ गया, कोई दिक्कत, ठीक है। मतलब एक पॉइंट पर इस एक्स एक्सिस को टच कर रहा होगा। अगर इसके जीरो रूट है, क्या है, जीरो रूट है, इसका मतलब है इसने एक्स एक्सिस को कहीं नहीं काटा, ये ऐसा हवाबाजी करके निकल जाएगा। कोई दिक्कत है बच्चों? अब हम आते हैं आपकी एक्सरसाइज नंबर 2.1 पर। इसके अंदर हमको क्या फाइंड करना है कि जो हमको ग्राफ दिए हुए हैं इसका कितने रूट्स होंगे, इसके कितने जीरोस होंगे। आइए देखते हैं। पहले वाले क्वेश्चन में देखो, ये हमारा ऐसी कुछ लाइन बनी है, ठीक। तो ये कभी भी एक्स एक्सिस को टच नहीं कर रही होगी, मतलब इसके रूट्स कितने आएंगे, जीरो रूट्स। कितने आएंगे, जीरो। अच्छा, इसने देखो कितनी बार एक्स एक्सिस को टच किया है, सिर्फ एक बार किया है, सिर्फ एक्स एक्सिस ये वाली एक बार, तो इसका आंसर क्या आ गया, वन। इसमें देखो कितनी बार इसने एक्स एक्सिस को टच किया, एक दो तीन, तो इसके रूट्स कितने आएंगे, तीन। इसके जीरोस कितने आएंगे, थ्री। अच्छा, यहां पर देखो ये वाला ग्राफ कुछ इस तरह से है, इसके अंदर देखो एक्स एक्सिस को कितनी जगह काट रहा है, एक दो, तो इसके कितने रूट आ गए, दो। अच्छा, इसमें देखो एक दो तीन चार, इसके रूट्स कितने आएंगे, फोर। अच्छा, इसमें देखो कितनी बार आ रहा है, एक बार, ये दो बार, ये तीन बार और ये चार बार, इसमें भी कितना आ गया, चार बार। ठीक है बच्चों, ये आपकी एक्सरसाइज 2.1 खत्म हो गई है। आई होप कि यहां तक का आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुका होगा। अब इसके आगे का कॉन्सेप्ट हम नेक्स्ट लेक्चर में कवर कर रहे होंगे। तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक, पढ़ते रहिए और डाउट पूछते रहिए।